हेलो दोस्तों, welcome to Cyber Tech और मैं हूं आपका दोस्त एजाज शाह। फ्रेंड्स, क्रिप्टो स्पेस से कुछ न्यूज एंड अपडेट्स इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। Shiba Inu की कुछ न्यूज है वो भी आपके साथ शेयर करनी है और पाकिस्तान के अंदर कुछ blockchain को लेकर डेवलपमेंट्स हो रही है जिसका असर बैंकिंग सेक्टर पर जाने वाला है, तो वो भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर उसकी मतलब पूरी डिटेल जो है वो बताऊंगा। वीडियो को देखना कंटिन्यू कीजिएगा दोस्तों, लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। चलते हैं अपने टॉपिक पर। सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन पर दोस्तों देख ले जरा यहां पर के P B A Avanza Inc deal to develop Pakistan first blockchain based banking platform. तो इसका मतलब एक्चुअली क्या है दोस्तों, ये है कि मतलब जो टॉप की कुछ ट्रेडिशनल बैंक्स हैं पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने एग्री किया है कि ये जो केवाईसी का सिस्टम होता है उसको हम ई केवाईसी में एक्सेप्ट करना शुरू कर देंगे। अब मैं भी बहुत सारे दोस्त ये भी ना समझते हो कि केवाईसी होती क्या है, लेकिन मतलब आप सबकी केवाईसी हो चुकी है। एक तो केवाईसी ये है कि जो कि आपकी binance पर होती है या पाई नेटवर्क का जो आपका मतलब ऐप चल रहा है वहां पर भी होती है। एक केवाईसी आप दोस्तों अपनी करवाते हैं किसी भी बैंक में, जब आप अपना अकाउंट खुलवाने जाते हैं तो वहां पर भी आपकी केवाईसी होती है। मतलब आपको यूटिलिटी बिल जो है वो वहां पर देना पड़ता है, वहां से आपकी जो एड्रेस है वो कंफर्म होती है। उसके अलावा दोस्तों आपको वहां पर अपना आईडी कार्ड या ऐसी जो चीजें हैं वो देनी पड़ती हैं। तो अब ये क्या करने जा रहे हैं कि दोस्तों पाकिस्तान के अंदर आपकी जो भी आइडेंटिफिकेशन है, मतलब फॉर एग्जाम्पल मेरा नाम एजाज शाह है, मैं फलां सिटी में रहता हूं, फलां कंट्री के अंदर रहता हूं, ये है ये है ये है, ठीक है, ओके। तो वो सारी चीजें जो है वो मैं किसी बैंक को जब देने जाता हूं तो अब वो मतलब blockchain पर दर्ज हो जाएंगी, ठीक है। और blockchain पर टेम्परिंग होना इंपॉसिबल है, नंबर वन। नंबर टू ये है कि ये जितनी भी डेटा किसी एक बैंक के अंदर मेरा अगर अकाउंट होगा तो वहां से ये मेरा पूरा डेटा बाकी बैंक्स को भी तकसीम किया जा सकता है। इनका मकसद ये है कि ये जो टेरर फाइनेंसिंग होती है उसको हम इस तरह से रोकेंगे, मनी लॉन्ड्रिंग जो होती है उसको भी इस तरह से रोकना है। लेकिन मेरे ख्याल में ये पाकिस्तान का एक अच्छा स्टेप रहेगा जो कि blockchain की तरफ ये लेने जा रहे हैं। ट्रेडिशनल बैंक्स जो हैं वो अगर इस तरह से blockchain को मतलब किसी भी तरह की इंटीग्रेशन अगर इनकी blockchain के साथ होती है तो ये समझ जाएंगे कि blockchain बेस्ड सिस्टम जो है वो कितना अच्छा या आसान है। मेरा ख्याल है कि इनको समझने में आसानी होगी। अभी तक तो पाकिस्तान के अंदर कम से कम मतलब ये सीन बड़ी हद तक मौजूद है कि जो भी ऑफिशियल्स हैं ज्यादातर blockchain को ही नहीं समझते, ठीक। तो यहां से ये जरूर होगा कि अब इन्होंने यहां पर एक कदम रखा है, ये आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे और इसका फायदा आगे चलकर पूरा जो क्रिप्टो स्पेस है उसको मिलेगा और जितनी भी क्रिप्टो कम्युनिटी है पाकिस्तान के अंदर उसको भी इससे फायदा मिलेगा। बात कर लेते हैं दोस्तों Shiba Inu की। तो आप यहां पर अपनी स्क्रीन पर देखें, ये जो लिखा हुआ है ना, how Shiba Inu made The average investor dream of making one million dollar, मतलब ये जो हम कहते हैं कि वन रुपी तक इसका प्राइस पहुंच जाए, वन पैसा तक पहुंच जाए, डिफरेंट लोगों के डिफरेंट जो है यहाँ पर ड्रीम्स हैं, लेकिन वन सेंट ड्रीम जो है वो बड़ा पॉपुलर है। अब इसके पीछे रीजंस क्या है, किस तरह से ये जो ड्रीम है ये पॉपुलर हुआ है या लोगों के जहन में किस तरह से बैठा है। एक्चुअली बात यह है दोस्तों कि यहाँ पर मैं कमेंट पढ़ रहा था पिछले एक दो दिन से, स्पेशली जो है वो शिबा के वीडियो पर जिस तरह के आ रहे हैं, ठीक। तो मेरा एक्सपीरियंस ये है कि जब प्राइजेस अप जा रहे होते हैं किसी भी कॉइन के, not only Shiba Inu, कि क्रिप्टोज में जब प्राइजेस ऊपर जा रहे होते हैं तो जो जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं या इन्वेस्टर्स हैं वो बड़े खुश होते हैं, उनके सेंटिमेंट भी बड़े पॉजिटिव होते हैं, उनके कमेंट्स भी बड़े पॉजिटिव होते हैं। लेकिन जैसे ही कोई बेयर मार्केट शुरू होता है, मार्केट्स डाउन आना शुरू हो जाते हैं, तो उनका जो रिएक्शन है वो चेंज हो जाता है। मतलब ऐसा मैंने देखा है, ठीक। लेकिन ये वन सेंट ड्रीम बड़ा पॉपुलर है और हम इस ड्रीम को लेकर वीडियोस बनाते हैं, आपको मतलब इनकरेज करते हैं या खुद भी इन, अपने अंदर इनकरेजमेंट पैदा करते हैं। तो आपके बैड कमेंट्स अगर यहाँ पर नीचे आएंगे, it means कि आप खुद हिम्मत हार चुके हैं। मेरा ख्याल है कि एक कम्युनिटी ड्राइवन टोकन के लिए ये अच्छी बात नहीं है। अब जो न्यूज़ दोस्तों आपके साथ शेयर कर रहा हूं वो ये है कि स्टेबल कॉइन्स का जो डिपॉजिट है, जितनी भी एक्सचेंजेस यहां पर हैं उन पर बढ़ा है, मतलब ऐसा डेटा जो है वो यहां पर कलेक्ट किया गया है। इससे ये फील होता है कि लोग यहां पर डिपॉजिट कर रहे हैं स्टेबल कॉइन्स को, मतलब डॉलर्स की फॉर्म में लोग यहां पर डिपॉजिट कर रहे हैं पैसे। तो लगता ऐसे है कि अब बिटकॉइन जो है यहाँ से खरीद, जो बिटकॉइन की बाइंग है वो बढ़ सकती है और बिटकॉइन का प्राइस जो है वो ऊपर जा सकता है। सिंपल मैं मतलब ये एक न्यूज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो चांसेस इस चीज़ के हैं कि ये वाला जो अब जो वीक शुरू हुआ है, कम से कम मतलब ये वीक, इस वीक के एंड तक एक जो है वो बुलरन आपको यहाँ पर नज़र आ जाए। अभी आज के दिन भी एक और क्रैश हुआ है, तो यहाँ से ज़रूर थोड़े बहुत चांसेस बन जाते हैं कि बीटीसी का प्राइस कम से कम तेईस हज़ार डॉलर तक चला जाए, ठीक है, साढ़े तेईस हज़ार डॉलर तक चला जाए। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि आपको यहाँ पर नज़र रखनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों एक क्वेश्चन की जो कि किसी दोस्त ने किया था कमेंट सेक्शन में, और ये बड़े दिनों से एक मामला भी चल रहा है बीयूएसडी के साथ, मतलब binance के साथ अमेरिकन ऑफिशियल्स का एक प्रॉब्लम चल रहा है। मेरा ख्याल है कि एफटीएक्स के बाद फिर क्रिप्टो डॉट कॉम के साथ मतलब ये सीन किया गया और लूना जितना भी 2022 के अंदर हुआ है, उसके बाद लग ऐसे रहा है कि मतलब binance के पीछे बाकायदा तौर पर जैसे कोई कम्युनिटी पड़ी हुई हो या यूएस ऑफिशियल्स जो है वो पड़े हुए हैं कि binance को किसी तरीके से गिराना है। binance अभी तक तो बच रहा है, लेकिन आगे क्या होगा थोड़ा यहाँ पर सावधानी बरतने की ज़रूरत दोस्तों ज़रूर आपको रहेगी। ये मेरी बात जहन में रखिएगा। मैं ये नहीं कह रहा कि 100% binance का बीएनबी का या बीयूएसडी का बिल्कुल जो है वो ज़ीरो हो जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अगर किसी के साथ कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो हमें उन चीज़ों को कंसीडर यहाँ पर ज़रूर करना चाहिए। मैंने आपको कहा था कि कुछ चीज़ें आपके फंड्स की सेफ्टी को लेकर यहाँ पर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। सो यही है कि binance ने जैसे ही BUSD पर कुछ जो है वो एतराज़ यहाँ पर आए हैं SEC के, तो उसके बाद ये हुआ है कि binance ने मिंटिंग जो BUSD की है फर्दर मिंटिंग वो बंद कर दी है। अब वो क्या कर रहा है कि ट्रू USD जो है वो ले रहा है और उसके साथ अपना पूरा जो सिस्टम है बाइंग एंड सेलिंग का अपनी एक्सचेंज पर वो चलाने की कोशिश कर रहा है। ट्रू USD दोस्तों ये आपके सामने है। अब यहां पर इससे पहले भी डिफरेंट प्रॉब्लम्स हो चुके हैं स्टेबल कॉइन्स को लेकर। मतलब 2021 और 2 में हमने सुना कि USDC जो है वो एक्चुअली फ्लिप कर देगा USDT को। USDT के पास उतने स्टेबल कॉइन, मतलब जितने वो स्टेबल कॉइन मिंट करता है, मार्केट में सर्कुलेट करता है, उतने डॉलर्स बैकअप में उसके पास होते नहीं। यहां पर इसकी इकोनॉमी दोस्तों मैं आपको समझा दूं कि एक डॉलर अगर कोई भी कंपनी USDT की फॉर्म में, USDC की फॉर्म में, BUSD की फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में वो अगर आ, मतलब यहाँ पर सर्कुलेशन में छोड़ती है मार्केट के अंदर, तो उसके पीछे उसके पास एक डॉलर जो है वो होना ज़रूरी है। मतलब one is equal to one, one USD is equal to one USDT, ठीक है, उसके पास होना ज़रूरी है। अदरवाइज अगर वो ऐसे कर रहे हैं, मिंटिंग ज़्यादा कर रहे हैं, बैकअप में कुछ है नहीं, तो किसी भी वक्त उस कॉइन के साथ कुछ भी हो सकता है। जैसे ही वो न्यूज़ जो है वो बाहर आएगी तो वो जितने डॉलर्स उसके पास रियल में होंगे वही प्राइस जाकर उसका बचेगा, रियल प्राइस जो वो शो कर रहा होगा अगर डॉलर वाला वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर BUSD के साथ कुछ इस तरह का प्रॉब्लम चल रहा है। वैसे ये तो नहीं है कि बैकअप में आपके पास वो पैसे नहीं है, लेकिन मतलब रेगुलेशंस के कुछ प्रॉब्लम है कि भैया आप रेगुलेशंस करवाओ, ये करो वो करो। मैं आपको ये यहाँ पर मशवरा दूंगा कि आप अगर ट्रेड करते हैं तो आपके पास पहली बात तो यह है कि कॉइन्स रखें, ठीक है। दूसरा ये कि फीएट रखें, रियल जो करेंसी है आपके कंट्री की, INR है, PKR है, जो भी है, मतलब वो आप उसके अंदर रखें। जब आपको चाहिए ट्रेडिंग के लिए उस वक्त आप P2P करें या कुछ भी करके मतलब आप वहां से बाय करें और अपना काम चलाएं। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आपने क्या करना है कि ये जो स्टेबल कॉइन्स हैं वो भी मतलब एक ही फार्म के अंदर सारे ना रखें। फॉर एग्जांपल अगर आपके पास चार पाँच हज़ार डॉलर पड़े हुए हैं या दस हज़ार है, कितने भी हैं, इवन सौ डॉलर हैं, तो आप उसको डाइवर्सिफाई करें। सारे के सारे USDT की फॉर्म में मत रखें, सारे के सारे BUSD में मत रखें, सारे के सारे TUSD में मत रखें, क्योंकि किसी भी वक्त किसी के साथ अगर कोई सीन हो जाता है तो बाकी आपके जो है वो आ, मतलब फंड्स इस तरह से सेफ रह सकते हैं। तो I hope कि आपको ये जो मेरी बात है, जो मेरा मशवरा है, वो ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।